किसान भाईयों गन्य की कटाई का समय है और इसमें उत्तर भारत में चीनी विलें चल चुकी है और गन्य को कैसे कटा जाए इसके लिए यहां पर एक माकेनिकल आटोमेटिक हर्वेस्टर जिससे हम गन्य की कटाई कर सकते हैं सक्तिमान एक कमपणी हमने बनाया है ऐसी बहुत स से thing जा से题िन हजार की जार से कुट्र गन्य की कटाई आप कर सकते हैं इसे काटने के लिए जरूरी है कि गन्य की जो रायने य diverses ना हो बलकि ट्रेंच के अंदर गन्ना हो चाहे वो सिंगल लाइन हो और चाहे डबल लाइन हो तब भी उसकी कटाई हो जाती है इसको आपरेट करके यहाँ पर देखा गया था आप देख सकते हैं इससे हर्विस्टिंग करने में यह फाइदा है कि जो गन्ना गिर भी गया है उस गन्ने को भी यह नीचे से गाइड करके उठा करके और काट सकती है मसीन गन्ने को बलकिल सतह से जो निचली सतह है वहाँ से कटाई हो रही है निचली सता से गन्य को काटने से ये फायदा है कि ठूट जमीन के नीचे रहती है जिसे गन्य का जो फुटाव होता है वो नीचे से होता है गन्य की पत्तियां इसमें बारीक हो जाती है सूखी पत्तियां ठूट बारीक हो जाती है और इसमें हम यूरिया डाल करके या कंपोस्ट खाद या बायोटी कंपोसर डाल करके इन पत्तियों को बहुत आसानी से 40-50 दिन में शड़ा सकते हैं और जो गन्य की पेड़ी का खुटाओ है वह बहुत बहतर होगा एक यूनिफार्मिटी उसमें होगी एक साथ खुटाओ होगा सिंकुरनस खुटाओ होगा जिससे गन्य की जो मुटाई है लंबाई है वो बराबर रहेगी वजन भी अच्छा होगा और उपज तभी अच्छी है वो यह है कि एक साथ आप पूरे खेत की कटाई कर सकते हैं जिससे पूरे खेतम में भुटाओ होगा वह एक साथ ही होगा इसके अलाबा इस मसीन का जो एक बेहतर वंपयों हम यह कर सकते हैं कि जो ट्रैस की बर्निंग करते हैं त करने की पत्तियों को हमको जलाना पड़ता है बहुत सरे छेत्रों में पिसान रहा इसको जला देते हैं तो उससे हमारा जहां एक और पर्याबरन खराब हो रहा है उसमें पालुशन क्रियेट हो रहा है वहीं दूसरी और जो जमीन को पोशक्तत्यों की भरपाई होनी चाहिए उसका भी नुक्सान हो रहा है ऐसी चीज को रोकने के लिए यह मसीन बहुत बहुत बहतर है अगर इस मसीन को सभी चीने मिलें अनिवारे रूप से प्रयोग करना शुरू कर दें तो निश्चित दोर से जमीन की जूर बरा चमता है उसको भी बढ़ाया सकता है और पर्याब यानि जो कट टू क्रस्ट पिरेड है यानि गन्य को काटने के बाद मसीन चीने मिल में गन्य की पिराई तक उस टाइम को हम कम कर सकते हैं और एक तरह किसे नेशनल जो लास होता है सुगर का उसको भी बचाया जा सकता है अगर इस मसीन का सभी प्योग किया जाए दूसरा ज प्योग बहुत आसानी से कर सकते हैं और जब चाहें तो खेत में गन्य काट सकते हैं दूसरा जो उप्योग है इसका वह यह है कि गन्य की लोडिंग भी खेत के अंदर ही जो फिल्डर होते हैं इसमें आप देख रहे होंगे आगे जो ट्रेक्टर है उसमें पहिया नहीं है पहिया होने से यह तो इस ट्रेक्टर को चलाने में कोई वाज़ा कोई देक्कत नहीं आती है दूसरा जो हमारी ठूटत है वह भी बंजलती नहीं हैickers और बज जाती ही और तीसरा उसका सबसे बड़ा फायदा है कि ट्रेक्टर अपने आप गाइड होता रहता है हाइडरलिक सिस्टम से चलता रहता है और इससे दिकत नहीं आती ही स्टेरिंग को घुमाने में धन्यवाद